स्वागत है आप सभी का Fantasy Inside के एक और नए prediction video में। इस video में हम लोग बात करने वाले हैं India vs Australia के बीच में जो 4th T20 match खेला जाएगा उसका ग्रैंड लीग टीम prediction के बारे में। जी हाँ, इस video में मैं आप लोगों को ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से बताने वाला हूँ कौन कौन सा ऐसा इलेवन प्लेयर्स है जो इस मैच में ड्रीम टीम में आ सकते हैं and best captaincy and vice captaincy का ऑप्शन क्या हो सकता है आप लोगों के लिए इस मैच में। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ऑस्ट्रेलिया का जो स्क्वाड है वो अब पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। सो कौन कौन सा ऐसा प्लेयर्स है जिनका सिलेक्शन लो है बट इस मैच में आप लोगों के लिए अच्छा परफॉर्मेंस करके जा सकता है एंड कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, वो मैं आगे आप लोगों को बताने बोलूँ। एंड उसके अलावा एक और प्लेयर्स के बारे में मैं आप लोगों को बताने बोलूँ जिसका सिलेक्शन 80% से ऊपर है बट इस मैच में फ्लॉप जाने वाला है। कौन सा वो प्लेयर्स है वो मैं आगे आप लोगों को बताऊंगा, इसके लिए video को एंड तक जरूर देखना। अभी अगर बात करें तो ऋतुराज गायकवाड़ को बहुत सारे लोग कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहा है एंड यशस्वी जायसवाल को भी बहुत सारे लोग कैप्टन वाइस कैप्टन लेकर के जा रहा है। सो क्या ये प्लेयर इस मैच में best captain and vice captaincy का ऑप्शन होगा या फिर आपके पास और भी अच्छा ऑप्शन है कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी का इस मैच में, वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। सबसे पहले हम लोग pitch report देखेंगे क्योंकि ये मैच खेला जाएगा रायपुर पर एंड रायपुर पर अभी तक कोई भी इंटरनेशनल मैचेस नहीं खेला गया है। टी ट्वेंटी का आईपीएल का मैचेस खेला गया है, उसका रिकॉर्ड भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा ताकि आप लोगों को आइडिया लग जाए किस तरीके से यहाँ पर स्कोर होता है। तो चलिए pitch report देख लेते हैं। सो इस ग्राउंड की रिकॉर्ड की अगर बात करें तो देखो टोटल आईपीएल का यहाँ पर सिक्स मैचेस खेला गया है जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीमों ने दो मैचेस को विन किया एंड चेजिंग करने वाली टीमों ने चार मैचेस को विन किया and average first innings score one forty six का है। सो उतना ज़्यादा हाई नहीं है। हाईएस्ट स्कोर यहाँ पर 164 रिकॉर्ड किया गया है एंड लोएस्ट स्कोर है 119 का। स्कोरिंग पैटर्न भी अगर आप लोग देखेंगे तो 150 से बिलो तीन बार स्कोर हुआ है एंड 150 से लेकर 169 के बीच में तीन बार स्कोर हो चुका है। सो उतना ज़्यादा हाई स्कोर यहाँ पर नहीं हुआ है। बट इस मैच में मुझे लगता है जो भी टीम पहले बैटिंग करेगा पहले बैटिंग करके एटलीस्ट 170 प्लस रन स्कोर करने वाला है, 170 से ऊपर ही स्कोर होने वाला है इस मैच में भी। सो उसके अकॉर्डिंग हमें बैट्समैन एंड बॉलर्स को सिलेक्ट करना होगा। सो देखो जो लास्ट यहाँ पर मैचेस खेला गया दो मैचेस का रिकॉर्ड मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ आईपीएल का। ज़्यादा देखने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि बहुत पहले खेला गया, 2016 को खेला गया था। देख लो 22 मई 2016 को डीसी वर्सेस आरसीबी के बीच में डीसी ने फास्ट बैटिंग करा था, 138 रन ही स्कोर कर पाया था एंड आरसीबी उस टोटल को आसानी से चेस कर लिया था। उसमें पेसर्स को सिक्स विकेट एंड स्पिनर को मिला था फाइव विकेट। उससे पहले ट्वेंटी मई को खेला गया था 2016 को एसआरएच वर्सेस डीसी के बीच में, उसमें एसआरएच ने फास्ट बैटिंग कराते हुए 158 रन स्कोर कर पाया था एंड डीसी उस टोटल को भी आसानी से चेस कर लिया था। उसमें पेसर्स को सिक्स विकेट एंड स्पिनर को सिर्फ वन विकेट मिला था, उसमें बहुत ज़्यादा रन आउट हुआ था। सो देख लो दोनों ही मैचों में टोटल चेस हुआ है एंड इस मैच में मुझे लगता है जो भी टीम टॉस जीतेगा टॉस जीत के पहले बॉलिंग करने का फैसला कर सकते हैं क्योंकि सेकेंड इनिंग्स में चेस करना ज़्यादा ईजी रहता है। इन दो मैचों में पेसर्स को मिला है ट्वेल्व विकेट एंड स्पिनर को मिला है सिक्स विकेट। सो इस मैच में पेसर्स को ही ज़्यादा विकेट मिलने वाला है, इस बात का आप लोग ध्यान रखना दोस्तों। आप देख लेते हैं सबसे पहले इंडिया का क्या प्लेइंग इलेवन हो सकता है इस मैच में। पिछले मैच में एक चेंज हुआ था, आवेश खान पिछले मैच खेला था मुकेश कुमार के प्लेस पर एंड बाकी जो स्क्वाड है मुझे नहीं लगता कोई चेंजेस होगा। श्रेयस अय्यर वापस आ सकता है तिलक वर्मा या फिर रिंकू सिंह के प्लेस पर, इनमें से ही कोई चेंजेस हो सकता है, लाइनअप में कोई चेंजेस होगा।
अगर कोई भी चेंजेस होता है मैं सबसे पहले आप लोगों को टेलीग्राम पर अपडेट दे दूंगा। सो इसके लिए टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना। एंड हाँ, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर है। आप देख लेते हैं कौन कौन से प्लेयर्स इस मैच में अच्छा कर सकते हैं। सबसे पहले जायसवाल की अगर बात करें तो पिछले मैच में फ्लॉप हुआ था बट काफ़ी अच्छा प्लेयर है। दो मैच में आज डिसेंट परफॉर्मेंस किया था, एक मैच में हाफ सेंचुरी भी किया था। सो इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करके जा सकते हैं। ऋतुराज गायकवाड़ की अगर बात करें पिछले मैच में सेंचुरी किया था, उससे पहले हाफ सेंचुरी, पहले मैच में जीरो पर आउट हुआ था। एंड इस मैच में भी आप लोगों के लिए बैटिंग सेकंड में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके जा सकता है ऋतुराज गायकवाड़। ईशान किशन की अगर बात करें पिछले मैच में जीरो पे आउट हुआ था, उसके अलावा दो मैचों में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था ईशान किशन ने। सो इस बात का ध्यान रखना। सूर्य कुमार की अगर बात करें पिछले मैच में थर्टी रन, उससे पहले नाइनटीन, उससे पहले एटीन रन। सो दो मैचों में ये लेने लायक रहा है टीम में। एंड इस मैच में मुझे लगता है आप लोगों के लिए मास्ट पिक ऑप्शन होने वाला है सूर्य कुमार यादव। तिलक वर्मा को आप लोग ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। बैटिंग फास्ट में तिलक वर्मा आप लोगों के लिए ट्रम्प कार्ड हो सकता है इस मैच में, क्योंकि जल्दी विकेट गिर सकता है, लो स्कोरिंग वेन्यू है। सो तिलक वर्मा को बैटिंग का अपॉर्चुनिटी आ सकता है। सो इसको आप लोग as a trump card player use कर सकते हो। पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था। रिंकू सिंह बहुत नीचे बैटिंग करने आएगा, बैटिंग फास्ट में ही इंपॉर्टेंट हो सकता है, बैटिंग सेकंड में उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होगा। पिछले मैच में बैटिंग भी नहीं आया था। अक्षर पटेल का परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा डाउन गया है, पिछले मैच में सिर्फ एक विकेट लिया था, उससे पहले एक विकेट, उससे पहले एक विकेट। बैटिंग का उतना कुछ अपॉर्चुनिटी नहीं मिला है। एंड इस मैच में मुझे लगता है बॉलिंग फास्ट में अच्छा कर सकते हैं अक्षर पटेल। बॉलिंग सेकंड में उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होगा क्योंकि बाद में ड्यू आता है, सो बॉल गीला हो जाता है, उतना ज़्यादा बॉलर्स को विकेट नहीं मिलेगा। अर्शदीप सिंह की अगर बात करें तो दो मैचों में सिर्फ एक एक विकेट लिया है। रवि बिश्नोई पिछले मैच में दो विकेट, उससे पहले तीन विकेट एंड उससे पहले एक विकेट। सो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है बॉलिंग, स्पेशली बॉलिंग फास्ट में। प्रसिद्ध कृष्णा पिछले मैच में जीरो विकेट, उससे पहले थ्री विकेट। प्रसिद्ध कृष्णा उतना कंसिस्टेंसी के साथ विकेट नहीं लेता है, सो आप लोग ड्रॉप करने का रिस्क भी ले सकते हो। एंड मुकेश कुमार वापस आ गया है, सो ये मैच खेल सकता है। अगर खेलता है तो मैं आप लोगों को अपडेट दे दूंगा। एंड अगर आवेश खान खेलता है तो भी आप लोगों के लिए उतना ज़्यादा स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट नहीं होगा। आवेश खान को आप लोग जीएल में भी ट्राई कर सकते हो। मैं भी एक दो टीमों में ट्राई करने वाला हूँ आवेश खान को। अब ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग इलेवन देख लो, यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज़ है, बहुत सारे चेंजेस यहाँ पर होने वाला है। देखो पिछले मैच में ओपनिंग किया था ट्रेविस हेड के साथ एरन हार्दोई, मुझे लगता है इस मैच में भी ये दोनों ही ओपनिंग करने वाले। Number three Josh, then Ben McDermott, Matthew Short, Matthew Short भी ओपन कर सकते हैं एरन हार्दई के प्लेस पर अगर खेलता है, जो कि मुझे लगता है डेफिनेटली खेलेगा। उसके बाद Matthew Wade, Tim David, Kane Richardson, Nathan Ellis, T Sangha and Jason Behrendorff, ये होने वाला है ऑस्ट्रेलिया का इस मैच का प्लेइंग इलेवन। एक चेंजेस हो सकता है, अगर चेंजेस होता है तो मैं आप लोगों को दे दूंगा अपडेट, उसका टेंशन आप लोग मत लेना। आप देख लो यहाँ से कौन कौन सा प्लेयर्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ट्रेविस हेड का देख लो, पिछले मैच में थर्टी फाइव रन स्कोर किया था इंडिया के अगेंस्ट, सो इंपॉर्टेंट हो सकता है आप लोग के लिए। एरन हृदय आप लोगों के लिए इस मैच में गेम चेंजर हो सकता है, स्पेशली जीएल में। जीएल में आप लोगों का रिस्की टीम में कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन हो सकता है एरन हृदय। अगर ओपनिंग करने आता है, अगर नीचे बैटिंग करने आता है तो एज ए नॉर्मल प्लेयर रख के चल सकते हो। Then Josh Philips की अगर बात करें, अच्छा प्लेयर है, फास्ट मैच खेलने वाला है इंडिया में, इसको लेना है कि नहीं मैं आगे आप लोगों को बात करने वाला हूँ।
बेन मैकडॉर्मट की अगर बात करें देखो इसको भी लेना है कि नहीं आगे मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। मैथ्यू शॉर्ट की अगर बात करें देखो ये इस मैच में इंपॉर्टेंट होने वाला है। पहले दो मैच में परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं गया था बट इस मैच में आप लोगों के लिए बैटिंग से स्पेशली अच्छा कर सकता है। मैथ्यू वेड अगेन पिछले मैच में ट्वेंटी रन, उससे पहले फोर्टी टू रन, बट मुझे नहीं लगता उतना इंपॉर्टेंट होगा, सो ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो मैथ्यू वेड को ईजिली। टिम डेविड की अगर बात करें पिछले मैच जीरो पे आउट हो गया था, उससे पहले थर्टी सेवन एंड नाइनटी, इसको भी आप लोग बैटिंग फास्ट में रख सकते हो, वरना इसको ईजिली ड्रॉप कर देना। केन रिचर्डसन का देख लो पिछले मैच में सिर्फ एक विकेट लिया था। नेथन एलिस पिछले मैच में जीरो विकेट, उससे पहले थ्री विकेट, उससे पहले जीरो विकेट, सो उतना ज़्यादा कंसिस्टेंसी के साथ हर मैच में विकेट नहीं लिया है। इस मैच में आप लोगों के लिए ट्रम्प कार्ड हो सकता है, सो इसको ले सकते हो। टी सांगा को आप लोग इजीली ड्रॉप कर देना एंड जेसन बेहरेनडॉर्फ इंपॉर्टेंट हो सकता है बॉलिंग फास्ट में, सो बॉलिंग फास्ट में ही जेसन बेहरेनडॉर्फ को ट्राई करना, बॉलिंग सेकंड में जेसन बेहरेनडॉर्फ को इजीली ड्रॉप कर देना। सो चलिए आप dream11 के अंदर चलते, वहाँ मैं आप लोगों को बताऊंगा कौन कौन सा प्लेयर्स इस मैच में अच्छा करने वाला है। सो देखो इस मैच में आप लोग सिक्स प्लस फाइव का कॉम्बिनेशन या फिर सेवन प्लस फोर का कॉम्बिनेशन ट्राई करके चल सकते हो। मैं अभी के लिए सिक्स प्लस फाइव का कॉम्बिनेशन ट्राई करने वाला हूँ, सिक्स प्लस लेने वाला हूँ इंडिया की तरफ से एंड फाइव प्लस लूंगा ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। अगर आप लोग चाहते हो सेवन प्लस फोर का कॉम्बिनेशन ट्राई करना तो सेवन प्लस इंडिया से ट्राई कर सकते हो एंड फोर प्लस ले सकते हो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। अभी मैं सिक्स प्लस फाइव का कॉम्बिनेशन ट्राई करने वाला हूँ क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम भी फिर भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एंड इस मैच को विन भी कर सकता है। सो अभी के लिए मैं फिल्टर कर लूँगा एंड सबसे पहले इंडिया से मैं प्लेयर सिलेक्ट करने वाला हूँ। इंडिया की तरफ से विकेट कीपिंग की अगर बात करें ईशान किशन विकेट कीपिंग करने वाले, पिछले मैच में फ्लॉप गया था फिर भी एट्टी सिक्स परसेंट सिलेक्शन है, नो डाउट काफ़ी अच्छा प्लेयर है एंड दो मैचों में बहुत अच्छा इनिंग्स खेला था एंड इस मैच में भी अच्छा करके जा सकते हैं, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है एंड इस ग्राउंड पर अच्छा कर सकता है। सो ईशान किशन को मैं अभी अपने टीम में रखने वाला हूँ। बैटिंग की अगर बात करें तो सूर्य कुमार यादव पिछले मैच में भी काफ़ी अच्छा इनिंग्स खेल के गया था एंड बैटिंग फास्ट में मैं अगेन सूर्य कुमार यादव को ट्राई करने वाला हूँ अपनी टीम में, अच्छा खेल के जा सकता है एंड सीबीसी के भी अच्छा ऑप्शन होगा आप लोगों के लिए सूर्य कुमार। सो सूर्य कुमार अभी रखने वालों श्रेयस अय्यर स्क्वाड में आ गया है, अगर खेलता है आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। ऋतुराज गायकवाड़ का देख लो पिछले मैच में सेंचुरी किया था, इक्यासी परसेंट सिलेक्शन है, दो मैचों में बैक टू बैक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था एंड शुरुआत में थोड़ा सा स्लो खेलता है, सो डेफिनेटली थर्टी या फिर फोर्टी रन स्कोर कर सकता है एंड टीम में लेने लायक आप लोगों के लिए बन सकता है। सो ऋतुराज गायकवाड़ को भी मैं अभी अपनी टीम में रखने वाला हूँ। जायसवाल की अगर बात करें तो सेवेंटी नाइन परसेंट सिलेक्शन है, थोड़ा सा सिलेक्शन लो हो गया बट काफ़ी अच्छा प्लेयर है, बहुत ज़्यादा अटैकिंग खेलता है, सो अच्छा परफॉर्मेंस करके जा सकता है। जायसवाल भी बॉलिंग फास्ट में ड्रॉप कर सकते हो बट बॉलिंग सेकंड में जायसवाल को डेफिनेटली अपनी टीम में रख लेना। अभी मैं जायसवाल को भी ट्राई करने वाला हूँ अपनी टीम में। Then Rinku Singh and Tilak Varma की अगर बात करें तो देखो अगर आप लोग एक ओपनर को ड्रॉप करना चाहते हो, गायकवाड़ या फिर जायसवाल दोनों में से किसी को ड्रॉप करते हो, उस केस में तिलक वर्मा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, वरना अगर श्रेयस अय्यर खेलता है तो वो भी इंपॉर्टेंट होने वाला है। जो भी चेंजेस होगा टेलीग्राम पर दे दूंगा मैं अपडेट, सो टेलीग्राम पर फॉलो जरूर कर लेना। अभी के लिए मैं दोनों में से किसी को भी पिक नहीं करने वाला हूँ, थ्री बैटर्स के साथ मैं अभी जाने वाला हूँ। ऑलराउंडर की अगर बात करें अक्षर पटेल दो मैचों में परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं आया है, सो इसको मैं अभी पिक नहीं करने वाला हूँ, फोर्टी एट परसेंट सिलेक्शन है। अगर फास्ट इनिंग्स में इंडिया की टीम बॉलिंग करता है तो ही मैं अक्षर पटेल को पिक कर सकता हूँ, वरना मैं इसको हंड्रेड परसेंट अपनी टीम से ड्रॉप करके चलूंगा। बॉलर्स की अगर बात करें रवि बिश्नोई आप लोगों के लिए मास्ट पिक ऑप्शन है, पिछले मैच में भी बहुत अच्छा बॉलिंग किया था, इसको ऑलमोस्ट सब लोग लेने वाले हैं। एंड अर्शदीप सिंह एंड प्रसिद्ध कृष्णा की अगर बात करें तो दोनों में से किसी एक को ही आप लोग ले सकते हो।
अगर मुकेश कुमार खेलता है तो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, बट मुझे नहीं लगता खेल पाएगा। सो अर्शदीप सिंह एंड प्रसिद्ध कृष्णा दोनों में से किसी एक को आप लोग लेके चलना है, या फिर आप लोग अक्षर पटेल को ले सकते हो अगर आप लोग ऑलराउंडर को लेना चाहते हो। बट मैं अभी एक और फास्ट बॉलर्स को लेने वाला हूँ, अर्शदीप सिंह को मैं इस टीम में अभी ट्राई करने वाला हूँ। सिर्फ थर्टी एट परसेंट सिलेक्शन है, दो मैचों में परफॉर्मेंस अच्छा नहीं आया है, इसलिए सिलेक्शन बहुत ज़्यादा लो हो गया है, बट काफ़ी अच्छा प्लेयर है, कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस करके जा सकते हैं। सो इसको मैं as a trump card player अपनी टीम में रखने वाला हूँ। आप ऑस्ट्रेलिया की तरफ से देखो, विकेट कीपिंग की अगर बात करें दो ऑप्शन है आपके पास, Josh Philippe and Matthew Wade. Matthew Wade का सिलेक्शन फिफ्टी फाइव परसेंट हो गया है, बट मुझे नहीं लगता कुछ खास परफॉर्मेंस कर पाएगा। सो मैथ्यू वेड को मैं अभी अपनी टीम से ड्रॉप करने वाला हूँ। जॉश फिलिप्स को मैं अपनी टीम में रखूंगा। अगर वन डाउन या फिर टू डाउन बैटिंग करने आएगा जॉश फिलिप्स, तो जॉश फिलिप्स मेरी टीम में रहेगा। बैटिंग की अगर बात करें सिर्फ एक बैटर्स के साथ मैं जाने वाला हूँ ट्रेविस हेड, एंड ये सीवीसी का अच्छा ऑप्शन होगा इस मैच में। Tim David and Ben McDermott को मैं अभी पिक नहीं करने वाला हूँ। सो ट्रेविस हेड ही आप लोगों के लिए अच्छा ऑप्शन होने वाले हैं। ऑलराउंडर की अगर बात करें मैं दोनों ही ऑलराउंडर को रखने वाला हूँ, मैट शॉर्ट एंड ए हरदई दोनों ही ये मैच खेल सकता है। मैट शॉर्ट पिछले मैच नहीं खेला था, बट ये मैच डेफिनेटली खेलेगा। सो मैट शॉर्ट अभी मेरे टीम में रहेगा। एंड बॉलर्स की अगर बात करें सिर्फ एक बॉलर्स के साथ मैं जाने वाला हूँ एंड वो होने वाला है नेथन इल्स। अगर फास्ट इनिंग्स में ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग कराता है जेसन बेहरेनडॉर्फ भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। उस केस में जेसन बेहरेनडॉर्फ को ले सकते हो, वरना सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग में नेथन इल्स या फिर केन रिचर्डसन, ये दोनों में से कोई एक ही अच्छा परफॉर्मेंस करने वाला है। सो नेथन इलिस अभी रहेगा मेरी टीम में, इसके साथ ही मैं जाने वाला हूँ। बाद में जो भी चेंजेस करूंगा मैं आप लोगों को अपडेट दे दूंगा। कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी की अगर बात करूँ सबसे पहले सेफ सीबीसी की बात कर लेता हूँ। Ruturaj Gaikwad, Surya Kumar Yadav, Jaiswal and Travis Head, ये फोर होने वाला है आप लोगों के लिए सेफ सीबीसी का ऑप्शन। इनमें से किसी को भी आप लोग कैप्टन एंड वाइस कैप्टन लेके जा सकते हो। बट अभी मैं थोड़ा सा डिफरेंट करने वाला हूँ, मैं इसे कैप्टन करने वाला हूँ ईशान किशन को एंड वाइस कैप्टन करने वाला हूँ ट्रेविस हेड को। सो ये मेरा थोड़ा सा डिफरेंशियल पिक रहेगा क्योंकि ग्रैंड लीग में आप लोगों को रिस्क लेना होता है, रिस्क के बिना आप लोग ग्रैंड लीग विन नहीं कर सकते हो। सो अभी के लिए मैंने ईशान किशन को कैप्टन किया है एंड वाइस कैप्टन किया है ट्रेविस हेड को। अगर आप लोग चाहते हो तो ट्रेविस हेड को कैप्टन एंड ईशान किशन को वाइस कैप्टन कर सकते हो। सेम ऑप्शन मैंने आप लोगों को बता दिया, ऋतुराज गायकवाड़, सूर्य कुमार यादव एंड जायसवाल, ये तीनों सेम ऑप्शन होने वाले हैं। अगर इन तीनों में से किसी को मैं कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन बनाऊंगा तो आप लोगों को मैं दे दूंगा अपडेट। सो अपडेट के लिए टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना। एक और बार देख लो मेरी टीम का प्रीव्यू, मोस्ट प्रोबेबली मैं ऐसे कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं करूंगा। ऑलराउंडर में चेंज कर सकता हूँ, अक्षर पटेल को मैं रख सकता हूँ बॉलिंग फर्स्ट में, वरना बैटिंग में मैं कुछ खास उतना ज़्यादा चेंजेस नहीं करूंगा। जो भी मैं चेंजेस करूंगा आप लोगों को टेलीग्राम पर अपडेट मिल जाएगा। तो टेलीग्राम पर डेफिनेटली फॉलो कर लेना। एंड हाँ, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना।